अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक और नई Scholarship Scheme लेकर आया हूं। इस स्कीम के अंडर आप 75,000 तक का Scholarship जो है वो पर ईयर अवेल कर सकते हैं। इस स्कीम के लिए अगर आप किसी भी क्लास में हैं, फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ में है या अंडर ग्रेजुएट का कोई भी कोर्स कर रहे हैं, प्रोफेशनल, नॉन प्रोफेशनल या पोस्ट ग्रेजुएट का कोई भी कोर्स कर रहे हैं, तो आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल हो। इस स्कीम की मैं आपको पूरी की पूरी डिटेल्स इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हो, देख लेते हैं यहाँ पे इस Scholarship Scheme के बारे में। तो देखिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप अंडर ग्रेजुएट या कोई किसी भी क्लास में है, फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ में अंडर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट का कोई भी कोर्स कर रहे हैं, तो आप लोग हमारे साथ जरूर जुड़े रहना यूट्यूब पे भी और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन होकर रहना, क्योंकि हमारी चैनल पे आपको सारे अपडेट, चाहे एडमिशन्स हो, काउंसलिंग हो, Scholarship हो या गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स हैं स्टूडेंट्स के लिए, उनके अपडेट्स आपको हमारी चैनल पे जो है वो टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। उन स्कीम्स को मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस कर लेता हूं और उनका सारा प्रोसेस मैं आपको जो है वो समझा देता हूं, तो इसलिए आप लोग हमारे साथ ज़रूर जुड़े रहना, सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए इस स्कीम के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो Scholarship Scheme है ये HDFC bank की तरफ से दी जाती है। आप सभी को पता ही होगा कि जितने भी प्राइवेट कंपनीज वगैरह हैं या जो भी अदर बैंक्स वगैरह हैं, तो काफ़ी कंपनीज जो है वो स्टूडेंट्स को Scholarship भी ऑफर करते हैं। उसी तरह से HDFC bank भी जो है वो एक Scholarship ऑफर करता है, HDFC bank Parivartan Scholarship Scheme जिसको कहते हैं। इसमें आप up to 75,000 Scholarship avail कर सकते हैं पर ईयर का। इसमें अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट या फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ तक के जिस भी क्लास के स्टूडेंट हैं वो यहाँ पे एलिजिबल हैं। इस स्कीम के बारे में मैं आपको जो है वो डिटेल में सारी क्लासेस का जान समझा देता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे जो कैंडिडेट पोस्ट ग्रेजुएट का कोई कोर्स कर रहे हैं वो इस स्कीम के लिए एलिजिबल है और उसकी एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या रहेगा। तो पोस्ट ग्रेजुएट की अगर मैं एलिजिबिलिटी आपको बताऊं तो पोस्ट ग्रेजुएट के लिए कैंडिडेट कोई भी पोस्ट ग्रेजुएट का कोर्स कर रहा है, जैसे एम कॉम, एम ए या M Tech, M B A extra, जो कोई भी कोर्स है, चाहे प्रोफेशनल का कोर्स है या नॉन प्रोफेशनल का कोर्स है, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट या कॉलेज जो इंडिया में लोकेटेड हो, उसमें अगर आप अंडर पोस्ट ग्रेजुएट का कोई कोर्स कर रहे हैं तो आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल हो। और उसके साथ साथ आपके प्रीवियस जो एग्जाम है उसमें मिनिमम आपको 55% मार्क्स होने चाहिए और फैमिली की इनकम आपकी जो है वो 2.5 लाख या 2.5 लाख के बिलो होनी चाहिए। और उसके साथ साथ जिनको फैमिली क्राइसिस है, इनकम काफ़ी कम है, उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी और उनको Scholarship मिलने के ज़्यादा चांसेस हैं। Scholarship के लिए जो वो पूरे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं। पोस्ट ग्रेजुएट के लिए अगर हम अमाउंट की बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएट में आपको जो वो 35,000 मिलेगा अगर आप नॉन प्रोफेशनल का कोई कोर्स कर रहे हैं। और अगर आप प्रोफेशनल का कोई पोस्ट ग्रेजुएट का कोर्स कर रहे हैं जैसे एम टेक वगैरह, एम बी ए, तो इसमें आपको 75,000 तक का Scholarship जो है वो पर ईयर यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट में मिलेगा। अब डॉक्यूमेंट्स की अगर मैं पोस्ट ग्रेजुएट की बात करूँ तो इसमें आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगेगा, प्रीवियस ईयर की मार्कशीट आपकी लगेगी, आईडी प्रूफ आपका लगेगा, Aadhaar card, voter ID card, driving licence वगैरह, करंट ईयर का एडमिशन प्रूफ आपका लगेगा जिसमें आपका फी रिसिप्ट हो, एडमिशन लेटर हो, इंस्टीट्यूट का आईडी कार्ड हो या बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको जो स्कूल कॉलेज वाले दे देंगे वो यहाँ पे लगेगा। उसके बाद आपके पास बैंक पासबुक एक होना चाहिए और उसके साथ साथ इनकम का प्रूफ आपका होना चाहिए। फिर इनकम ग्राम पंचायत, वार्ड काउंसलर या सरपंच की हो वो भी चलेगी, या एसडीएम, डीएम, सीओ या तहसीलदार की हो वो भी यहाँ पे चलेगी। और एफिडेविट एक आपको कोर्ट से बनाना पड़ेगा, वो यहाँ पे आपको लगेगा। उसके साथ साथ अगर फैमिली क्राइसिस के लिए आप एलिजिबल हैं तो उसका आपको जो है वो यहाँ पे फैमिली प्रूफ यहाँ पे आपका होना चाहिए, ठीक। उसके बाद मैं बात करूंगा यहाँ पे पोस्ट अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स का, यानी कि जो student under graduate simple graduation कुछ यहाँ पे कर रहे हैं तो उसकी एलिजिबिलिटी की हम यहाँ अगर बात करें तो उसके एलिजिबिलिटी के लिए कैंडिडेट अगर कोई भी अंडर ग्रेजुएट का कोर्स कर रहा है, जैसे B com, B S C, B A, B C A या प्रोफेशनल का कोई course B Tech, M B B S, L L B, architecture, engineering, pharmacy या नर्सिंग का कोई भी कोर्स कर रहा है तो वो इसके लिए यहाँ पे एलिजिबल है अंडर ग्रेजुएट का। और इसमें आपको मिनिमम प्रीवियस ईयर के मार्क्स जो है प्रीवियस ईयर जो आपने प्रीवियस एग्जाम क्वालिफाई किया है, जैसे ट्वेल्थ आपने किया होगा, उसमें मिनिमम आपको फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होनी चाहिए और फैमिली इनकम आपको जो है वो ढाई लाख के बिलो होनी चाहिए, तो आप इस स्कीम के लिए यहाँ पे एलिजिबल है। और इसमें भी यहाँ पे प्रेफरेंस उनको दी जाएगी जिनकी फैमिली इनकम काफी कम होगी। पूरे ऑल ओवर इंडिया की कैंडिडेट जो है वो इस स्कीम के लिए यहाँ पे एलिजिबल है। इसमें अगर मैं अमाउंट की बात करूँ तो जो जनरल अंडर ग्रेजुएट का कोर्स कर रहे हैं उनको थर्टी थाउजेंड तक पर ईयर का Scholarship मिलेगा और जो प्रोफेशनल अंडर ग्रेजुएट का कोई कोर्स कर रहे हैं उनको फिफ्टी थाउजेंड तक का यहाँ पे जो है वो Scholarship पर ईयर का यहाँ पे मिलेगा। डॉक्यूमेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पे आप देख लीजिए अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, उसके बाद यहाँ पे आपका प्रीवियस ईयर का मार्क्स कार्ड, आईडी प्रूफ आपका कुछ भी हो, Aadhaar card, voter ID, driving licence, current year का एडमिशन का प्रूफ आपका लगेगा जिसमें आपकी fee receipt, admission letter, institute का आईडी कार्ड बोनाफाइड हो। उसके बाद बैंक पासबुक आपके पास होनी चाहिए, इनकम का कोई प्रूफ आपको लगेगा, ठीक। इनकम फिर जो है वो जैसे ग्राम पंचायत या वार्ड काउंसिलर या सरपंच ने बनाई है तो लगेगी। उसके बाद यहाँ पे या तहसीलदार या एसडीएम डीएम की का इनकम सर्टिफिकेट हो वो लगेगी और फैमिली क्राइसिस का प्रूफ अगर है तो वो यहाँ पे चलेगा। उसके बाद यहाँ पे हम बात करेंगे अमाउंट का भी तो और मैंने आपको बोला। उसके बाद हम बात करेंगे क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास ट्वेल्थ के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए क्या एलिजिबिलिटी यहाँ पे रहने वाली है। तो क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्थ या डिप्लोमा आईटीआई के जो कैंडिडेट है उसमें अगर कैंडिडेट क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास ट्वेल्थ किसी भी क्लास में पढ़ रहा है, डिप्लोमा कोई कर रहा है या आईटीआई कर रहा है, पॉलिटेक्निक का कोई कोर्स कर रहा है गवर्नमेंट या प्राइवेट स्कूल में, तो वो इस स्कीम के लिए यहाँ पे एलिजिबल है। उसके बाद यहाँ पे आपका प्रीवियस 55% मार्क्स होनी चाहिए प्रीवियस एग्जाम में और एनुअल इनकम आपकी फैमिली की ढाई लाख या ढाई लाख के बिलो होनी चाहिए। प्रेफरेंस उन्हीं कैंडिडेट को दी जाएगी जो आ, आ, मतलब जिनकी फैमिली क्राइसिस है, फैमिली की इनकम काफी कम है, उनको ज्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। पूरे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इस स्कीम के लिए एलिजिबल है। क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक आपको फिफ्टीन थाउजेंड पर ईयर का Scholarship मिलेगा। क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्थ आईटीआई डिप्लोमा में यहाँ पे आपको जो है और पॉलिटेक्निक में एटीन थाउजेंड तक जो है वो Scholarship यहाँ पे पर ईयर का यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद अगर डॉक्यूमेंट्स की मैं बात करूँ तो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगेगा, प्रीवियस ईयर की मार्कशीट लगेगी, आईडी प्रूफ आपका लगेगा, उसके बाद करंट ईयर का एडमिशन प्रूफ लगेगा, बैंक पासबुक आपकी लगेगी, इनकम प्रूफ लगेगा आपको, उसके बाद यहाँ पे आपको फैमिली क्राइसिस का यहाँ पे लगेगा, ठीक। इसमें यहाँ पे आपको होगी तीन तीनों स्कीम्स के बारे में, यानी कि क्लास फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ आईटीआई डिप्लोमा के लिए, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के लिए सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। अब बात आ जाती है इसको अप्लाई करने की। तो ठीक, अप्लाई करने के लिए मैं आपको तीनों स्कीम्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहां से जाके तीनों स्कीम्स के लिए जाके अप्लाई कर सकते हैं, अपना फॉर्म लगा सकते हैं। लास्ट डेट याद रखिए तीनों के लिए आपकी 31 दिसंबर आपकी लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। तो 31 दिसंबर तक आप लोग अपना फॉर्म जो है वो यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। तो ये थी आपकी HDFC Parivartan Scholarship Scheme जो मैंने आपको इस वीडियो में डिटेल में बता दी। ऐसी Scholarship स्कीम्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहो। आने वाले वीडियोस में हम और स्कीम्स के बारे में आपको इन्फॉर्म कर लेंगे और, और जो भी स्कीम्स हैं उनके बारे में हम आपको जो है अपडेट दे देंगे। उसके लिए आपको हमारे साथ जुड़े रहना होगा, यूट्यूब पर भी, इंस्टाग्राम पर भी और उसके साथ साथ टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन।